हे एवरीवन तो welcome back to my channel trishaan &mom vlog। तो आज आप लोगों के सामने chicken chilly की स्पेशल वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और एक बार बनाएँगे तो आप लोग इसे ज़रूर बार-बार बनाना चाहेंगे। चिकन की तो बहुत सारी रेसिपीज़ होती है, पर हाँ, ये chicken chilly जो है ये चाइनीज़ ज़रूर है, लेकिन हाँ, अगर आप इसे अपने अपने तरीके से बनाएंगे तो इसका स्वाद दोगुना बढ़ जाता है। तो देखिए, मैं इसे सर्व करके आप लोगों को दिखाती हूँ। है ना ये दिखने में बहुत ही यम। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं एक के जी चिकन लेके आई थी और उसको फिर अच्छे से वॉश करके एक बर्तन में रख ली हूँ। अब मैं इसमें काली मिर्च की पाउडर ऐड की हूँ। उसके बाद देखते हैं, दो टेबलस्पून के करीब मैं इसमें कॉर्नफ्लोर पाउडर ऐड की हूँ। कॉर्नफ्लोर पाउडर ऐड करने से ना अच्छे से बाइंडिंग होती है और हमें इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा half an hour one hour आप इसे मैरिनेट करके रख सकते हैं। तो इसमें मैं सब कुछ मिला के इसे अच्छे से रख दूँगी ढक करके। अब देखिए, इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड की हूँ ताकि ये हमारा अच्छे तरीके से मैरिनेट हो जाए। बस यही तीन चीज़ मैं इसमें ऐड की हूँ। अब इसे अच्छे तरीके से हाथों की सहायता से मिला लीजिए ताकि चिकन में ना कॉर्नफ्लोर, फिर वो काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर अंदर तक अच्छे से मिल जाए। और फिर इसे अच्छे तरीके से मतलब दो तीन मिनट तक ना एकदम अच्छे से इसे मिलाते रहें। और अभी आपको इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, पर हाँ, आप ये ध्यान रखिएगा कि आप इसे अच्छे तरीके से मिला लें ताकि सब कुछ अंदर तक चला जाए, ताकि जब इसके पकौड़े बने ना chicken chilly के लिए तो फिर खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगे। तो जब ये हमारा अच्छे तरीके से देखिए हो गया है, इसके बाद हम लोग इसे ना ढक के रख देंगे। तो मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए मैरिनेट करके रख दी थी। पंद्रह मिनट हो गया था। उधर गैस पे मैं कढ़ाई चढ़ा दी हूँ क्योंकि पहले इसे फ्राई करके हमें निकालना होगा। कढ़ाई गर्म हो गई है तो अब मैं इसमें रिफाइंड ऑयल डालूँगी। ठीक है, आप इसमें सरसों तेल का प्रयोग ना करें या फिर और किसी भी तेल का प्रयोग ना करें। हो सके तो आप इसे रिफाइंड ऑयल में ही फ्राई करें और पूरी रेसिपी को आप रिफाइंड ऑयल में ही तैयार करें तो ये और अच्छी लगेगी। तो देखिए, हमारा तेल लगभग गर्म हो रहा है और अब हम ना इसमें एक एक करके अपने सारे पीसेस को ऐड करेंगे फ्राई करने के लिए। और गैस का फ्लेम जो है ना वो मीडियम रखेंगे ताकि हमारा चिकन अच्छे तरीके से फ्राई हो। अगर हाई फ्लेम को कर देंगे तो फिर ऊपर ऊपर से पक जाएगा और अंदर अंदर एक कच्चा रह जाएगा। इसलिए आप ना गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखें और जितना आता है उतना चिकन आप इसमें ऐड कर दें। तो देखिए, मैं एक एक करके चिकन ऐड कर रही हूँ इसमें।
चिकन को डालिए और फिर अच्छे तरीके से दोनों तरफ़ से जब सिक जाए, उसके बाद आप इसे बाहर फ्राई करके निकाल लीजिएगा। तो अभी तो मैं इसमें ऐड ही कर रही हूँ। देखिए, अच्छे तरीके से ना इसे फ्राई होने दीजिएगा। और ये दिखने में जितनी स्वादिष्ट लगती है ना, मैं सच बता रही हूँ, खाने में उतनी ही यमी लगेगी। मतलब अगर आप चिकन की कोई और रेसिपीज़ बनाते होंगे ना तो एक बार ये must try recipes है इस विंटर में, ताकि आप बना के देखिए और बार बार आप इसे ही खाना पसंद करेंगे, क्योंकि इसे बनाने में बहुत मेहनत भी नहीं है, बहुत मसाले भी नहीं लगते हैं और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। आप इसे ज़्यादातर तो रोटी पराठे के साथ ही खाइए और फिर बताइएगा कि कैसा लगा था खाने में। तो देखिए, एक तरफ़ से हमारा सिक चुका है, उसके बाद हम इसे उलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे। हमारा दोनों तरफ़ से ना अच्छे से सिक जाएगा, उसके बाद हम जो है इसे बाहर निकाल लेंगे एक एक करके। तो मैं चेक कर रही थी कि हमारा चिकन अंदर तक अच्छे से हुआ है या नहीं, और अगर मन हो, देखिए एकदम पकौड़े की तरह अच्छे तरीके से ये सिक चुका है। तो अब इसे बाहर निकाल लेंगे एक एक करके। और अभी तो एक बार में मेरा इतना चिकन ही इसमें आया है, तो मुझे तीन बार करके इसे फ्राई करना पड़ा था। तो निकालते टाइम आप ध्यान रखिएगा कि तेल छिटक के ना पड़े, क्योंकि उससे ना जल सकते हैं। इसी वजह से थोड़ा संभल के ध्यान से सारे चिकन को अच्छे तरीके से बाहर निकाल ले प्लेट में। उसके बाद निकालने के बाद जो दूसरा बैच होगा आप अपने हिसाब से बनाइएगा। तो मेरा तो तीन बार में हुआ था, मैं आप लोगों के साथ दो बार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो सारे चिकन मेरे बाहर आ गए हैं। उसके बाद मैं इसमें दोबारा से ऐड करती हूँ, वैसे ही एक एक करके फिर से ऐड करूँगी और फिर फ्राई करूँगी मीडियम आंच पे। दोनों तरफ से सिक जाएंगे, फिर बाहर निकाल लूँगी। तो आप लोग भी देखिए।
तो अब हमारा सेकंड बैच भी लगभग सिक के तैयार हो गया है तो अब मैं इसे भी बाहर निकाल लूँगी। देखिए, इस झंझरे की सहायता से इसे बाहर निकाल लेते हैं एक एक करके और फिर अच्छी तरह से प्लेट में रख लेंगे। तो अब इसका बस मैं देखिए, थोड़ा सा ना गिर जाता है, एक साथ इतना सारा नहीं आ पाता है इस चमचे में। तो ऐसे ही आप इसकी सहायता से इसे बाहर निकाल लीजिए। उसके बाद देखिए मैं कितने सारे मतलब भुन गए थे, पकौड़े बन गए थे। उसके बाद थोड़ा सा बचा था, ये मैं लास्ट बैच में इसमें ऐड कर दूँगी और उसके बाद जब वो भी फ्राई हो जाएगा फिर उसे मैं निकाल लूँगी। सारे ऐड कर दी हूँ और फ्राई होकर के निकाल ली हूँ। उसके बाद ना मैं ये क्लिप लेना भूल गई थी, फिर निकालने के बाद तेल और डाल के गर्म हो गया था। फिर इसमें मैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को कट करके ऐड कर दी हूँ। उसके बाद ये प्याज के स्लाइसेस मैं इसमें कट करके रखी थी, ये ऐड की हूँ। इसे अच्छे तरीके से भून लें, ज़्यादा लाल होने तक ना पकाए, क्योंकि ये जो रेसिपीज़ है ना, इसमें जो प्याज हो गया, शिमला मिर्च हो गया, ये आधी कच्ची पक्की रहती है ना, तो वो थोड़ा क्रंची क्रंची सा लगता है, तो वो बहुत स्वादिष्ट लगता है, क्योंकि ये रेसिपी में ना वैसे ही डाली जाती है, वैसे ही उसका स्वाद होता है। तो अब मैं इसमें देखिए, जब हमारा ये लगभग भुन रहा है ना, पूरा इसे लाल नहीं करूँगी, इस तरीके से जब आपका ये भुन जाए, उसके बाद आप इसमें जो कट करके शिमला मिर्च रखे होंगे उसे ऐड कर दीजिएगा। देखिए मैं इसमें अब शिमला मिर्च ऐड कर रही हूँ, आप लोग इसमें शिमला मिर्च ऐड करके उसके बाद इसे भी दो मिनट तक भूनिएगा अच्छे से। देखिए मेरा थोड़ा ज़्यादा है तो इसमें थोड़ा ज़्यादा शिमला मिर्च भी मैं डाली हूँ, ढाई सौ ग्राम था इसमें शिमला मिर्च, वो सब मैं ऐड कर दी हूँ। तो अब आप इसे अच्छे तरीके से मैं पका लेती हूँ। देखिए इसे पकाने के बाद मैं कुछ प्याज, मतलब चार प्याज स्लाइस करके स्क्वायर शेप में रखी थी, क्योंकि वैसे ही इसमें डाली जाती है ये, तो ग्रेवी के लिए मैं थोड़ा सा स्लाई वैसे स्लाइसेस करके डाली हूँ। तो ये स्क्वायर साइज़ का जो स्क्वायर शेप का मैं ऐसे प्याज कट की थी, उसे मैं अब इसमें ऐड कर दूँगी। और मैं शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाई हूँ, क्योंकि बस अगर ज़्यादा पकाएंगे तो वो क्रंचीनेस जो है वो ख़त्म हो जाएगा, इसलिए बस इसे इसी तरीके से भून लें। दो मिनट इसे भी भुने, उससे ज़्यादा इसे ना भूनें। उसके बाद जो सारे सॉस होंगे वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
तो देखिए जब इतना पक जाएगा हमारा तो अब मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी। उसके बाद धनिया पाउडर ऐड कर दूँगी मैं इसमें। आप धनिया पाउडर चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, पर मैं अपने तरीके से इसे बनाती हूँ, इसलिए मैं अपनी रेसिपीज़ में ज़रूर ऐड करती हूँ। तीखा के लिए लाल मिर्च पाउडर ऐड की हूँ। शुरू में हरी मिर्च भी डाला था मैंने, तो उस हिसाब से आप अब कितना तीखा रखते हैं उस हिसाब से आप ऐड कर दें। अब इसे अच्छे तरीके से आप मिला लें और मिलाने के बाद एक कटोरे में ना मैं एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल करके उसे पानी में अच्छे तरीके से पतला करके घोल लेती हूँ, ताकि जो हमारी ग्रेवी है ना वो बहुत ड्राई मुझे नहीं चाहिए, थोड़ा सा उसमें मतलब पानी जैसा चाहिए मुझे, थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए, इसलिए मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ। आप चाहे तो ड्राई अगर आपको रखना होगा तो एकदम थोड़ा सा ये कॉर्नफ्लोर पाउडर डालिएगा, ये गाढ़ा होने के लिए हम लोग डालते हैं। तो इसे अच्छे तरीके से मिला लें इसमें। उसके बाद देखिए हमारा मसाला भी तक तक पक चुका है। अब मैं इसमें सारा सॉस ऐड कर दूँगी। तो सबसे पहले मैं इसमें सोया सॉस ऐड की हूँ। उसके बाद इसमें मैं chilli sorry tomato sauce add की हूँ। अपने हिसाब से आपको जितना रखना है उस हिसाब से टोमेटो सॉस आप ऐड कर दीजिए। उसके बाद मैं इसमें चिली सॉस ऐड की हूँ और लास्ट में मैं इसमें विनेगर ऐड की हूँ। देखिए अब इसमें विनेगर ऐड कर दें और जब सब कुछ अच्छे से ऐड कर दें तो फिर आप इसे चला लें, इसे अच्छे तरीके से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद जो कॉर्नफ्लोर का पाउडर मैं घोल करके रखी थी वो इसमें ऐड कर दूँगी। ऐड करने के बाद इसे चला लेती हूँ अच्छे से। देखिए इसे अच्छे से चला ले। उसके बाद जो चिकन मैं फ्राई करके रखी थी वो सब एक एक करके इसमें ऐड कर दूँगी और फिर ज़्यादा देर अब नहीं रखना है, बस इसे ऐड करने के बाद मुश्किल से दो मिनट हमें रखना है। उसके बाद हमारा ये chicken chilly की रेसिपी बन करके तैयार है। देखिए तो लग रही है ना देखने में एकदम डिलीशियस, अमेजिंग और माउथ वाटरिंग। तो आप लोग इसे ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, ये बहुत ही अच्छी थी। देखिए बस हमारा बन गया है। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। सर्व करने के बाद ऐसी लग रही है। तो thanks for watching, like share and subscribe.